नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है टेक्सटायल यात्रा में दोस्तों आज मैं आपको ले करें आप सब की सोप Mgfasion में आप सब कमेंट करते हैं Mgfasion का वीडियो बनाओ तो राम भाई के पास मैं आज लेकर आगया हूं आपको , अब राम भाई मेरे साथ है इनी से ज और सरदार मार्केट के बिलकुल पास है अगर आप रेलवे स्टेशन से आते हैं तो वहां से खाली दस मिनिट का रस्ता है और जब यह अगर रेलवे स्टेशन से आएं तो एक चीज का जरूर द्यान रखें कि बीच में अगर कोई रिक्सा वाला कोई दूसरे सोप पे लेके जाएं तो आना जाएं क्योंकि वह सब उनके दलाल होते हैं और दलालों से बचें नहीं तो आपको माल वेंग भी पड़ सकता है तो रहां बाई अभी जैसे कोई नया वैपारी नया वैपार करना चाहता है उसको कौन सी वेराइटी बढ़ने चाहिए आपके इसाब से जो लग बग जो सदावार आइटम है जैसे कोटन है पसमिना अभी सीजन के इसाब से पसमिना काफी चल रहा है और अभी सर्दियों का सीजन है तो जो जाड़ा कपड़ा होता है हां मोटा कपड़ा हां वो सब की डिमांड जादा रहती है और बाकी तो अलग लग अरी पे देता हूं वीडियो में बने रहे हो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल से जूड़े रही है यह देखिए यह जापान शाटिन पर डिजीटल परिंट आएगा पूरा देख लिए डिजीटल परिंट है और यह आपको एकदम आदे से भी कम रेट में पड़े है जी और इससे समय लो मैं तो खाल यह डिजीटल परिंट परिंट का भी रेट नहीं ले रहा है आपको मैं यह देंगा तीन सो असी रुपे किलो में किलो में दस मिट्र चड़ता है अड़ तीस चालिस रूपे मिट्र है बढ़ेगा आपको यह देख लीजीजिए इसमें दो से बढ़ा कट चीए तो यह देख लीजीए यह दो से बढ़ा कट है पूरा इसमें भी मतलब ऐसी प्रिंट आएगी टोटल इजिटल परिंट यह आएगी दो से बढ़ा आपको पड़ेगा 310 रुपे किलो जी और 4 मिट्र से बढ़ा भी अपने पास काफी मिल जाएगा जितना चीए उतना चार मिट्र से बढ़ा आपको पड़ेगा साड़े 300 रुपे किलो में जी और अभी मैं आपको बता देता हूं पस्मिना जो सर्दियों के सब से काफी चल रहा है इसके भी मैं एक दो पीस आपको बता देता हूं इसमें अगर आपको ताके चीए तो ताक चीए जो है इसकी सलवार बनती है और जापान पर इसकी सलवार के लिए एकक्सपोर्ट की जापान है के एक्सपट कॉलीटी तस्ने वाला जापान नहीं है वालका थाथ बृटे जू यह यह वाला जापान साथीन एटाइसओ रूपय किलो सुस्मेश मीढ़ेंगे कोई डिष्टी कनार का अनिहे झूप यहां डॉपान सुपन का कोई ऊपको कि ऑपन की बेना है इस्या, साथ इन वो होती है लटरा साथें यह देखी यह अल्टरा साथें यह एल्टरा साथें धूली में है लग जासे है यह जापान बोल के बेंस यह मिटलन दस्ती है अगर आप आप है की एकम यह सो कदो ही यह तो 1944 ला difference से यह पूरी जी इसमें 5 मिटर से बढ़ा कट ची है तो साड़ी 300 रुपे किलो यह रहा 5 मिटर से बढ़ा कट भी अपने पास मिल जाएगा अपके और यह एकदम सश्ता पड़ता है एक किलो में 18-19 मीटर चड़ता है तो यह आपको 15-16-17 मीटर पड़ेगा बिलकुल जबकि इस साड़ी 300 रुपे किलो है 350 हां यह देख लीजिए इस टाइप कि इसकी प्रिंटिया है कि इसमें 2 मिटर से 10 मिटर चीए तो आपको एकदम सश्ता मिलेगा 310 रुपे किलो जी यह जो नीचे माल लगा है वह सारा 2 मिटर से बड़े का माल है अहां 2 मिटर से बड़ा आपको only 3 110 रुपे किलो मिलेंगा और इसमें सारी सेम इसी डिजाइन है गी देख लीजिए वह यह सब इसके कलर नहीं पूरे डार्क रेंज को रहेगा जी और दस 10 मिटर का फिक्स कट रहेगा और भी मैं आपको सबसे ज़यादा चलने वाल आ पूरे ताक्य मिलेंगे आपको मेरे पास पूरा सुच्छा मिलेंगे और ताक्य मिलेंगे यह देख लीजिए लेखिए लाइब किदर भी छेद याप कटा फटा नहीं दिख रहा आपको यह पूरे ताक्य है अभी मैं इसको साब कटिंग करवाओंगा दस-दस मेटर और मिक् तो रियोन कोटन में एक दम रेट भी है आपने सुना होगा 57 रुपे बटा हुआ है फ्रेस में भी फिर भी हमारे पास पुराने वाले रेट में आपको माल मिल जाएगा 300 रुपे किलो में दो से 10 मिटर कट जिसमें 7-8 मिटरी जादा है और ओनली 10 मिटर का कट्ची है तो व भी आपको हमारे पास मिल जाएगा उसका सिर्फ 20 रुपे किलो जादा है 320 रुपे किलो में आपको मिल जाएगा और रियोन में मैं आपको एक और राइट यह और बता देता हूं मिरर वर्क बता देता हूं आपको रियोन मिरर है हाँ यह देखिए यह है रियोन मिरर वर्क पूरे मिरर वर्क की अलग अलग प्रकार की सब डिजाइन आएगी और इसके हमारे पास हमें सारे गुलर आता है माल और ताक्के आते हैं और यह जो ताक्के होते हैं उनकों 10-10 मिटर कट करवाते हैं जी यह देखिए इसमें किसी भी प्रकार का अगर कोई डेमेज आया तो इ यह सब इसके कलर है टोटल रेगुलर कलर मिलेंगे और 10-15 किलो का एक बंडल होगा यह देखिए लिनन कोटन जो की सर्टिंग में सबसे ज्यादा चलने वाला इटम है जो आपको किसी भी दुकान पर औरिजनल मिलने की समभावना बहुत कम होती है क्योंकि यह फ्रेस में ब मतलब कुड़ते पजा में सर्ट वगेरा बनते हैं यह देख लीजिए पूरा 10-10 मिटर का कट है जै और यह सब मतलब रेगुलर जो कलर चार्ट है इसका यह इसा इसमें कलर आता है जै इसके अलावा जो मैंने आप इंडो कोटन भी बताया था प्रिंट में उसका अगर ला इसमें और यह है दस-दस मिटर का ट्रियोन कोटन देखिए यह बांधनी वाली प्रिंटे सब रेगुलर प्रिंटे सूट के लिए फ्लावर डिजाइन सब और यह आपको ओनली 370 रुपिय किलो पड़ेगा 370 और 10-10 मिटर का कट मिलेगा फिक्स रेगुलर पना रेगुलर किलो में चड़ेगा 9 से उपर ही चड़ेगा अगर कोई बोलता है कि नहीं चड़ता तो आप मेरे पास आए मैं वजन करके आपको बताता हूं कोशनी निकाल के आपके सामने इतना चड़ेगा माल जो बोल देंगे वह याएगा माल में कोई भी 19-20 नहीं आएगा यह देखि यूजा जिए यह देखिए सब अलग अग अलग रिगूलर डीजाइन एस डिजाइन आपको मार्केट में कही नहीं मिले जाईगी मेरे पास हर परकार की डिजाइन आपको रियोन में मिल जाएगी इए इसमें आपको जितनी डिजाइन चेहर पीस अलग डिजाइन का हो ख Thinking इतनी दिजैन चीह उतना डिजैन हमारे पास आपको मिल जाएगा यह देखिए फ्रेंश प्रिंट राजस्तानी प्रिंट पूरी चोटी चोटी डिजैन और सबसे बेस्ट क्वालिटी का माल आएगा दसने वाला नहीं है यह यह फ्रेंश प्रिंट का दो से बड़ा कट है तो प्लस हां यह देखिए अधिया एक दम चोटी चोटी डिजैन और जो सबसे ज्यादा चलने वाली डिजैन है वही डिजैन आपको मारे पास मिलेगी दो मिटर से बड़ा कट मिलेगा पूरा और रेट भी आपको मार्केट से कम से कम 50 रुपे किलो के कम मिलेंगे 280 रुपे किलो में हाँ 280 रुपे किलो आपको मिलेगा और यह प्लेन आइटम है सब यह तो रियोन है जो अभी मैंने बोरे में से निकाल के बताए था यह दो मिटर से बड़ा 300 रुपे किलो है और यह है पीशी कोटन पूरा फ्रेश माल और 10-10 मिटर का कट यह दे 330 रुपे किलो में अंली 330 रुपे किलो में फ्रेश माल दूँगा 10-10 मिटर का पीशी कोटन का माल दूँगा जबकि इसकी फ्रेश करेट अभी 38 रुपे चल रही है यह आपको ऐसे समलो 25 रुपे पड़ेगा इसमें अगर 2 मिटर से बड़ा माल चीए तो भी आपको मिल जा जाएगा और इसके लावा ग्लेस कोटन भी अपने पास यह ग्लेस कोटन है यह दस-दस मिटर का कट है 380 रुपे किलो है उसमें भी टोटल रेगुलर कलर ही है और अस्तर में यूज लेने के लिए एक और आइटम मैं आपको बताता हूं यह है माइक्रो अमेरिकन माइक्रो यह खाली अस्तर में यूज होता है अस्तर में सबसे सस्ता पढ़ने वला इटम है यह यह देखिए पूरा साब सुत्रा माल आएगा और दो से दस मिटर का कट है दो से दस मिटर का कट आपको पढ़ेगा ओनली डेड़ सो रुपीय किलो और यह किलो में 16 मिटर चड़ता है तो इस हिसाब से आपको आठ नौ रुपीय मिटर इसा पढ़ेगा यह सबसे सस्ता अस्तर के लिए सलवार के लिए अगर कोई कपड़ा है तो माइक रोई है और इसके अलावा एक बैंगलोरी भी आपको बता देता हूं जो बलाउज में बढ़िया चल रहा है और रेट में है मैसा यह देखिए बिल्कुल यह दो से 10 मिटर कटाएगा 120 किलो और एक किलो में 13 मिटर चड़ेगा इसके बलाउज भी चलते है यह अस्तर में भी चलता है और हर जगह मतलब यह यूज होता है प्लैन की जगह सलवार भी आप इसकी बना सकते हो जी और यह देखिए यह है के दुपटे नाजमीन के दुपटे अगर आप मार्केट में नाजमीन दुपटे की एगर रेट पता करोगे वजन से लोट के अंदर भी तो आपको 380 रूपय साड़ी 300 रूपय किलो से आपको कोई कम नहीं बोलेगा बिल्कुल और मैं आपको दूंगा मत्र 280 रूपय किलो में जिसमें 20-25 रूपय पीस पड़ेगा कोई 30 रूपय पीस पड़ेगा ऐसा पड़ेगा देख लिए सब अलग अलग कलर डिजाइन होगी आपको में पीस एक दो निकाल के पता देता हूं नाजमीन दुपटा है प्योर नाजमीन रहेगा एक दम कोई भी शिफोन शिफोन नहीं डाला हूँगा अंदर एक एक पीस देख लिजिए प्योर नाजमीन ने बिल्कुल मुटी में आ जाता है हां इसमें हर बंडल में अलग अलग कलर मिलेंगे देख लिजी एकदम हेवी डिजाइन भी मिलेगी और अगर आपको प्लेन चीए तो इसमें प्लेन भी आपक प्रेश रुपया पड़ जाएगा इसा पड़ेगा पूरा वजन वाला यह देखे सूट का एक और आटम को टन का मैं आपको बता देता हूं यह आपको एकदम सथा पड़ने वाला है यह किलो में 12 में चाड़ेगा और इसकी मतलब प्रिंटें देखिए इस प्रकार की इसक इसको तो सब लोग जानते हैं क्योंकि ड्रेस में बढ़िया चलने वाल आइटम है जो सबसे पुराने टाइम से चल रहा है इसमें जोर्जेट कपड़ा होता है उसके उपर साटन की पट्टियां होती है और उपर प्रिंट होती है यह देख लीजिए इसमें आपको मिल जाए अगर सूट बनाएं तो ऐसे सूट बन जाएगा जो नीचे दामन है वह नीचे रहेगा और इसे अपुड़ती सूट कुछी बना सकते हैं इसका ड्रेस में भी यूज ले सकते हैं इसमें सब अलग डिजाइन आईगी देख लीजिए इसमें आपको जितना माल चीए आपको हमारे पास मिल जाएगी यह देखिए यह आपको एक मैं एक्सपोर्ट क्वालिटी की बता देता हूं रेंज यह है बेबी सिल्क जो के भी सबसे ज्यादा चल रहा है यह थोड़ा मोटा कपड़ा आता है जापान साटें जैसा होता है इसमें यह यह भी पूरा डिजिटल प अधार पूरा एक्सपोर्ट का ही माल है पूरा यह देख लीजिए यह सब डिजाइन है पूरी देख लीजिए रेगूलर डिजाइन और जोरदार फ्लावर प्रिंट जो सब से जादा चलने वाली छोटी प्रिंट है वो सब इसमें यह आपको तीन सो असी रुपे पड़े से दस मिट्र यह जो थान है इसमें पीस में पीस नहीं है यह मतलब पूरा कट यह है पुरा बड़ा कट आएगा और यह देखिए यह है पिसी कोटन के ताके आपको मार्केट में कोटन का पिसी कोटन का अगर कट पीस लोगे तो भी 300-300 रुपय मिलेगा और मैं आपको ताके दूंगा 330 रुपय किलो में और जिसमें मेरी जवाबदारी भी रहेगी कि फ्रेस है माल पूरा आप जो ताका बोलो खोल कि मैं आपको दिखा भी सकता हूं इसमें आपने पास कलर इसमें 8-10 कलर है मेरे पास जो रेगुलर कलर है जैसे रेड रानी बलेक ब्ल्यू यह सब कल आते तक हुए हाथ Lima थे मौन अपने तेखा होगा मेरी कोई देखा वी वीडियो के नीचे कभी वी कंपलेन नहीं आegई हुई आपको मिल इसलिए करते हैं क्योंकि हमाल साथ सुतरा देते हैं जो माल देते हैं वो निकलता है उन जो बड़ा कोट होता है उसमें जो जो जौब दारी लेते हैं उसमें कभी भी मिस्टेक नहीं निकलती यह देख लीजिए यह तो रियोन कोटन है जो आपको बताया था 380 रुटे किलों यह मतलब पूरे ताक्य देख लीजिए यह वजन से आपको 370 रुपिय किलो पढ़ेंगे ओनली 370 रुपिय किलो यह बड़ा पन्ना होते वे नौ मिट्र चड़ता है किलो में और किलो में 9 मिट्र चड़ेगा तो आपको यह पढ़ेगा 40 रुपिय मिट्र जे और इसकी कुड कुड़ती बनाने में तो आपकी 50-60 रुपिय में कुड़ती तयार हो जाएगी बिलकुल और अलिक यह दिखती वाली जो लेटेस्ट प्रिंट्य है वह इस पर आपको मिलेगी देख लीजिए सब आपको कुड़ती वाली प्रिंट्र मिलेगी जो अक्सर केमरिक पर प्र जो दूपटे ही है नाजमीन के दूपटे ही है जो मैंने आपको नीचे बताया था 280 रूपे किलो इनका रेट रहेगा तो सर आपने ओर किसी साब से रहा है मिनिमम ओर आपको कम से कम 10,000 का लेना पड़ेगा कि 5-10 किलो माल का तो ट्रांसपोर्ट वाली भी लेते नहीं है यहापर यह काफी बोलते हैं कि 5-1000 का भी ओर दीजिए लेकिन 5-1000 का ओर में देखो 10-12 किलो माल आएगा वो 10,000 का तो मिनिमम ओर रहे गाई 10,000 से उपर आपकी जितनी मर्जी हो जितनी वराइटी आपको पसंद हो उतना आप हमसे ले सकते हैं और जो स्क्रीन पर नमर लिखे हैं उनसे हमसे कॉंटेक्ट करके और आप जानकारी ले सकते हैं कोई भी आइटम के बारे में जो भी आपक की रिक्वर्मेंट हो तो आप हमको बता सकते हैं बिल्कुल जब